हेलो नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी। ऑनलाइन सारथी के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास बहुत ही खास और कमाल, क्योंकि ये क्लास तो छोटी है पर बहुत ही महत्वपूर्ण और काम की है। विजय यात्रा के इस यात्रा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कंटिन्यू चल रहे हैं, आज डे पाँचवें की बात कर रहे हैं। शाम का समय है, बिल्कुल ही आवास एक आपके टॉपिक डाल रखा है पशुओं के आवास के बारे में, और यहाँ से कहीं ना कहीं क्वेश्चन बढ़ने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। तो सबको वेरी वेरी गुड इवनिंग, सभी का हार्दिक स्वागत है। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, क्लास के अंदर जुड़ जाएगा। मैं आपका मित्र संपत राज। क्लास इतनी जोश और जुनून के साथ होनी चाहिए। ये जोश और ये जुनून आपके दो महीने का जो टारगेट लिया था विजय यात्रा का साठ दिन का, उसके अंदर होना चाहिए। हम जल्द ही क्लास कंप्लीट होने के जस्ट बाद में हम जल्द ही आपके एम सी क्यू की मैराथन क्लास शुरू करने वाले हैं, जैसे हमने कल की थी। तो आज का जो सेशन रहेगा वो रहेगा बहुत ही शानदार, पशुओं में आवास। क्लास छोटी है पर मजे वाली है, साथ साथ में आपको कमेंट भी करना है और क्लास का एंजॉय करना है। तीस मिनट की क्लास है, सटाक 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 करते हैं। आ जाओ भाई, पशुओं के अंदर आवास की बात करते हैं। पशुओं में आवास, अब भाई आपके ये दे रखा पशुओं में आवास, तो पशुओं में वो पशु जो आपके काम आते हैं, जैसे गाय की बात करें, जैसे भैंस की बात करें, जैसे कुकुट की बात कर लो, जैसे घोड़े की बात कर लो, जैसे ऊंट की बात कर लो। यहाँ पे वो मायना नहीं रखता है कि शेर किस में रहता है, चूहा किस में रहता है, सांप किस में रहता है, खरगोश किस में रहता है। नो, यहाँ पर जो पालतू पशु है ना, उसके बारे में पूछा गया है कि जो आप पाल रहे हैं उनके आवास की क्या व्यवस्था होती है, उसके बांधने की क्या व्यवस्था है, उसको रखने की क्या व्यवस्था है, उसमें से अगर कोई बीमार पशु हो जाए तो कैसे। हाँ, सभी को नमस्कार, सभी को good evening, very very good evening, ठीक है ना। देखो भाई, पशुओं में आवास की बात करें, चलो इससे पहले अगर अभी तक आपने सारथी डोज ज्वाइन नहीं किया है Telegram ग्रुप, तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर हर पी डी एफ मिलती है आपको, हर पी डी एफ। संडे के दिन महा मैराथन लेकर आ रहा हूं करंट अफेयर्स की। इस संडे को करंट अफेयर्स की धुआंधार खतरनाक क्लास होने वाली है। जी मैं अभी भी कह रहा हूं, ताबड़तोड़ क्लास होने वाली है। एक क्लास के अंदर जनवरी माह का थ्योरी विद एम सी क्यू complete कर लेंगे, और संडे को होगा आपके टेस्ट। ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, संडे को टेस्ट है। एक बार थंब कर दीजिएगा कौन कौन इस करंट अफेयर्स की क्लास में तैयार है, करंट अफेयर्स की क्लास के लिए कौन कौन तैयार है, जल्दी से एक बार थंब कर दो। और टेस्ट कौन देने के लिए तैयार है, एक बार थंब करके बताएगा। वाह, ठीक है ना, बहुत ही शानदार जो हम क्लास लेके आ रहे हैं वो बहुत ही शानदार क्लास लेकर आएंगे, क्योंकि करंट अफेयर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जनवरी का पूरा थ्योरी और उसके साथ एम सी क्यू। चलो आज का सेशन शुरू करते हैं। सारथी डोज ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना भाई।
क्लास रहेगी अपनी सबसे पहले आवास, और आवास के अंदर जो पशु हैं जिसमें बात करें हम, जैसे पशुओं के अंदर गाय व भैंस, जहाँ पर गाय बंधेगी वहीं पर भैंस बनेगी, जहाँ भैंस बनेगी वहीं पे गाय बनेगी। तो गाय और भैंस का तो आवास सेम ही रहेगा, गाय और भैंस का आवास तो सेम ही रहेगा। भेड़ और बकरी का आवास सेम रहेगा, सुअर का आवास, घोड़े का आवास और ऊंट का आवास। तो जहाँ पर गाय और भैंस को बांधते हैं उस स्थान को शेड कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? शेड या फिर छप्पर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? छप्पर कहा जाता है। अपन कहते हैं ना कि मारे गाय रे छपरो बनानो है, मारे गाय रे क्या बनानो है? छपरो बनानो है। सर्दी आएगी है, गायों के लिए क्या बनाना है? छप्पर बनाना है। क्या बनाना है भाई? छप्पर बनाना है। तो मैं अभी भी कहता हूं कि आवास के लिए बात करें, आवास के लिए अगर अपन बात करते हैं तो सभी पशुओं के अलग अलग आवास होते हैं, सभी पशुओं के लिए अलग अलग आवास होते हैं। क्लियर? चलो अब मैं बात करूं, भेड़ व बकरी के लिए पेन बनाया जाता है, बाड़ा बनाया जाता है। सुअर के लिए स्टे होता है, घोड़े के लिए स्टेबल, अस्तबल या घुड़शाला होता है। सबसे इंपॉर्टेंट है ऊंट के लिए, ऊंट को जिस स्थान पर रखा जाता है, ऊंट को जहां पर बांधा जाता है, ऊंट को जहां पर रखा जाता है उसे सुतर खाना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सतुर खाना कहा जाता है रे। क्या कहा जाता है? सतुर खाना। बताओ। तो यहाँ पर तो केवल आवास की बेसिक जानकारी दे रखी है एक टेबल के माध्यम से। अब चलो हम बात करते हैं आवास के लिए। एक तो आवास की परंपरागत प्रणाली होती है और एक खुले आवास प्रणाली होती है। चलो, जो हमने शेड की बात की थी, शेड के प्रकार, तो देखे भाई शेड के जो प्रकार होते हैं, शेड में भी एक तो होता है यंग स्टॉक शेड और एक होता है cow shed. Young stock shed में बछड़े और बछड़ियों को बांधा जाता है, जो छोटे बछड़े बछड़ियाँ होती हैं उनको इसमें रखा जाता है, जबकि काउ शेड है इसमें गायों को रखा जाता है। अब जो काउ शेड बनाया जाता है, पूरा काउ शेड, ये भी दो प्रकार से होता है, एक एकल पंक्ति और एक दोहरी पंक्ति। एक वो होता है जिसमें एक सिंगल लाइन में गाय रखी जाएगी और एक वो होता है जो आमने सामने मुंह से मुंह मिलाकर गायों को बांधा जाता है, पूंछ से पूंछ मिलाकर गायों को बांधा जाता है। तो ये भी एकल और दोहरी प्रणाली होती है। कोई ये ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है। पहली बात तो सवाल आने की संभावना बहुत कम है, मैं अभी भी कह रहा हूँ सवाल आने की संभावना बहुत कम है, फिर भी आ जाए तो ध्यान रखना है। चाय का साथ में स्वाद ले रहे हैं, अभी क्या है वर्कलोड इतना बढ़ गया है तो साथ में चाय शुरू करनी पड़ी हमें, ठीक है ना। बात करें तो अपन ऑफलाइन को लो, फिर ऑनलाइन की क्लास लो, फिर कोर्स साइज के अंदर, ऐप के अंदर बहुत ज़्यादा।
काउ शेड के प्रकार की बात करें तो एकल पंक्ति और दोहरी पंक्ति। एकल पंक्ति प्रणाली की बात करें तो जब गायों की संख्या बारह से कम हो, अगर गायों की संख्या बारह से भी कम हो तो एकल पंक्ति प्रणाली काम आएगी, और अगर गायों की संख्या बारह से ज़्यादा हो तो फिर दोहरी पंक्ति प्रणाली काम लेंगे। यानी कि एकल पंक्ति तो ये हो जाएगी, जैसे मान लीजिए ये गाय, यहाँ पे ये गाय, यहाँ पे ये गाय, यहाँ पे ये गाय, ये गाय, ये गाय। अगर संख्या बारह तक है तो तो ठीक है, बारह से ज़्यादा हो जाती है ना तो फिर इनको आमने सामने बांधना पड़ता है, तो ये दोहरी प्रणाली हो जाती है इस प्रकार से। ये इस प्रकार से क्या हो जाती है, दोहरी प्रणाली हो जाती है, जिसमें आमने सामने बांधी जाती है, ठीक है ना। तो ये तो दोहरी प्रणाली हो गई, ये एकल प्रणाली हो गई। हाँ, क्लाविंग बॉक्स होता है जिसमें सौ एक सौ पचास वर्ग फीट का एक आयताकार ऐसा रूम बनाया जाता है, सौ डेढ़ सौ फीट का, जिसके अंदर आपके गाय में प्रसव के लिए रखा जाता है। जो गाय गाभिन होती है, जो गाय बच्चे को जन्म देने वाली होती है, उसके लिए अलग से व्यवस्था की गई है, तो उनको सामान्य जानवरों के साथ नहीं रखा जाता है, उनको अलग से रखा जाता है। बुल शेड की बात करें सांड के लिए, तो सांड होते हैं गौशाला में, आपने देखा है कि गाय अलग होती है और सांड को एक अलग बाड़े में रखा जाता है। सर जी सांड को अलग बाड़े में क्यों रखा जाता है? बहुत से उद्देश्य हैं। गायों को उचित चारे पानी की व्यवस्था की जा सके, सांड किसी को घास खाने नहीं देता है। पशुधन में सुधार के लिए एक जो सांड होता है अच्छी नस्ल का, उसको गायों के बीच में रखा जाता है, बाकी के सांड को अलग रखे ताकि नस्ल के अंदर सुधार किया जा सके। बहुत से उद्देश्य है, इसीलिए सांड को छांट कर सांड के लिए एक अलग से शेड बनाया जाता है। आइसोलेशन बॉक्स होता है, लगभग ये भी डेढ़ सौ वर्ग फीट का होता है, जिसमें बीमार जो जानवर होते हैं, बीमार जानवरों को सब अलग स्थान पर रखा जाता है, एक ही स्थान पर बीमार जानवरों को। क्लियर ना? क्लियर ना समझ में आया क्या? तो देखो यंग स्टॉक शेड हो गया, काउ स्टॉक शेड हो गया, दो काउ स्टॉक शेड दो प्रकार के होते हैं, एकल प्रणाली और दोहरी प्रणाली। यहाँ से एक एक सवाल आ सकता है, एकल प्रणाली में बारह से कम और दोहरी प्रणाली में बारह से ज़्यादा। क्लाविंग जो बॉक्स होता है इसमें परसों गाय के लिए, बुल शेड के लिए सांड के लिए, और आइसोलेशन जो बॉक्स होता है इसमें बीमार जानवर होते हैं उनके लिए ये रखा जाता है। सेशन को एक बार शेयर कर दो, क्लास को लाइक कर दो भाई। जब इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आपको समझ में आ रहा है, तो सेशन को शेयर करने में क्या दिक्कत है, क्लास को लाइक करने में क्या दिक्कत है। मज़ा तो तभी आता ना, क्योंकि ताली कभी एक हाथ से नहीं बजाई जाती है, ताली बजाने के लिए दोनों हाथ चाहिए, एक मैं और एक आपका, तब बजेगी ताली और आएगा मज़ा, ठीक है ना। चलो भाई आ जाओ। खुला आवास विधि एक होती है, खुला आवास विधि।
खुला आवास विधि क्या होती है? इस विधि में दो बटा तीन भाग खुला तथा एक बटा तीन भाग बंद होता है, छायादार रखा जाता है। यानी कि दो बटा तीन भाग तो खुला रहेगा, बाकी का बंद रहेगा। तो छाया के लिए, पशुओं के लिए छाया और बाकी के लिए धूप के लिए खुला रखा जाएगा। देखो, दूध दोहन एवं उपचार के अलावा पशु हमेशा खुले क्षेत्र में रहता है। एक जब दूध निकालते हैं और एक जब उपचार चलता है, किसी पशु कोई बीमार है उपचार चलता है, या फिर दूध निकालते हैं, दूध हमेशा ठंडे स्थान, छायादार स्थान पर निकालना ज़्यादा दूध देगा। गर्मी के अंदर दूध निकालेंगे दूध में फर्क आ जाएगा। भैंस गाय का दूध निकालते इसीलिए हमेशा शाम को निकालते हैं। कभी ऐसे तो सिस्टम नहीं बनाए दिन में दो फेर में दो बजे निकाल ले, नहीं, शाम सूर्य अस्त के बाद या सूर्य अस्त के समय, क्योंकि दूध निकालते उस समय ठंडा माहौल होना चाहिए, नमी युक्त माहौल होना चाहिए। भारत में सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाई जाने वाली आवासीय प्रणाली है खुला आवास प्रणाली है। हाँ, अपनी आदत है, कई आदत है, सुबह गाय ने दुई झड़ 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 गले से बाहर निकाला रस्सी और छोड़ दी। पूरे दिन गलियों में घूमेगी, इधर उधर खेतों में घूमेगी, शाम को वापस आई, बांधी, दूध निकाला, फिर कल वापस छोड़ दी, फिर निकाला, फिर छोड़ दी। अरे उस गाय को अच्छा खान पान दो, आप जैसा बाहर खाएंगे ना वैसे आप लोगों को मिलेगा। गाय को अच्छा खान पान दो, इसका मतलब क्या है, गाय के लिए अच्छी चारे पानी की, हरे चारे पानी की व्यवस्था करो। छोड़नी है तो अपने खेतों में छोड़ो, बाहर गलियों में मत छोड़ो गायों को, ठीक है ना। ये गलत बात है भाई। अगर आप में से कोई भी घर वाला, कोई भी किसी के घर वाला अगर गाय छोड़ता है तो मना कर देना। अगर आपके अड़ोस पड़ोस में है तो भी उसको मना कर देना, भाई गाय को बांध के रखो, औकात नहीं है तो गौशाला में डाल दो। आई बात समझ में? आ जाओ भाई। राजस्थान के लिए उपयुक्त विधि है। ए गायों भैंसों की तो छोड़ो, हमारी खुद की देख लो, हम तो खुले आवास विधि में सोना पसंद करते हैं। गाँवों के अंदर जाओ, खेत के अंदर जो पलंग होते हैं ना, घर के बाहर एकदम खुला आंगन होता है ना, उसके वहां पर अपन जाकर पलंग लगाते हैं, आराम से सोते हैं। हमें घर में सोना, एसी में सोना, कूलर में सोना पसंद नहीं आता है। या फिर छत के ऊपर जाते हैं वहां पर सोते हैं, या फिर घर के बाहर एक सीध में सब लगाते हैं पलंग और फिर सोते हैं आराम से। सात आठ नौ दस पलंग लगते हैं, तब आता है मज़ा। तो ये राजस्थान के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा प्रचलित विधि है खुले आवास विधि वाली। अब नोट क्या है, खुला आवासीय प्रणाली में जानवरों के लिए खुले क्षेत्र एवं ढके क्षेत्र का अनुपात दो अनुपात एक होता है। खुले आवास प्रणाली में दो अनुपात एक, दो बटा तीन भाग तो खुला रहेगा और एक बटा तीन भाग ढका रहेगा, ठीक है ना। तो ये तो खुला भाग हो गया, ये ढका भाग हो गया। खुला और ढका भाग का दो अनुपात एक होता है। गाय भैंस के आवास को ऊंची दो सौ बीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। सेंटीमीटर के अंदर नापा गया है, मीटर के अंदर नहीं, दो सौ बीस सेंटीमीटर होनी चाहिए ना। अगला सवाल, ये देखो भाई, ये इस प्रकार से शेड होता है, आराम से खा सकते हैं जानवर गाय पानी, है ना।
आवास के लिए फर्श की ढाल दस फीट लंबाई पर एक इंच ढाल होना चाहिए। नाली की ओर एक अनुपात चालीस की ढाल होनी चाहिए। ढाल इसलिए कि कोई भी गाय बांधेगी, अगर गाय कोई मूत्र करती है, गोबर करती है, तो वो ढाल के अकॉर्डिंग उसमें आकर सीधा नाली में गिरकर सीधा बाहर जाता है। इसीलिए फर्श में थोड़ा सा ढाल होना चाहिए। ज़्यादा ढाल रखने से पशुओं को नुकसान होता है। हल्का सा ढाल जितना अपने घर के फर्श में होता है ना, इतनी ढाल चाहिए। देखो, गाय, भैंस एवं पोल्ट्री यानी मुर्गी के आवास का लंबा अक्ष पूर्व पश्चिम, ईस्ट और वेस्ट की बात करते हैं, ईस्ट ईस्ट और वेस्ट दिशा में होना चाहिए ताकि गर्मियों में गर्म हवाएं तथा सर्दियों में ठंडी हवाएं सीधे जानवरों के शरीर से नहीं टकराए। पूर्व और पश्चिम के अंदर होना चाहिए ताकि गर्मियों में आने वाली जो लू होती है, गर्म हवाएं, वो सीधी आकर उसके अंदर नहीं जाए। सर्दियों के अंदर जो ठंडी हवाएं आती है, शीत लहर आती है, वो भी सीधी इसके अंदर नहीं जाए। इसीलिए कहते हैं कि मुंह इस तरफ होना चाहिए ताकि हवाएं सीधे अंदर प्रवेश नहीं करे। गर्मियों में गर्म हवा से बचा जा सकता है, सर्दियों में ठंडी हवा से बचा जा सकता है, ठीक है ना। अरे जो सिल्ली हवाएं चल रही ना, ये जो सिल्ली सिल्ली चलती हैं हवाएं हैं, जिससे कोई दगा होगा क्या होगा पता नहीं भाई। अब देखो, मिल्किंग पार्लर डेली बार्न का लंबा अक्ष जो उत्तर दक्षिण दिशा में होना चाहिए ताकि सूर्य का प्रकाश सीधे फर्श पर पड़े और फर्श निसंक्रमित रहे। जहाँ पर डेयरी का काम होता है ना, उसका जो अक्ष होता है ऐसा होना चाहिए ताकि सूरज उगते सीधा धूप आए अंदर, धूप आएगी तो मक्खियाँ क्या सब हट जाएगी, संक्रमित हो जाए कोई दूध वगैरह जो भी है कहीं पे भी अगर ऐसी चीज़ें हैं तो वो एकदम संक्रामक रहित हो जाएगी, ठीक है ना। आवास के छत की ढाल का कोण कभी भी पैंतालीस डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। ढाल है वो पैंतालीस डिग्री से अधिक झुका हुआ नहीं होना चाहिए। ये तो हो गया सीधा पैंतालीस हो गया ऐसा, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए ये पशुओं का आवास होता है ना, पशुओं के आवास के अंदर देखो ये ढाल होता है ना, ये टीन सेट, तो ये इस प्रकार से टीन सेट होता है ना। तो ये जो टीन सेट है ना, ये ये यहाँ का और यहाँ का देखो पैंतालीस डिग्री का, वरना ये तो ये आ जाता ना, ये पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री तक झुका होना चाहिए ऐसे, पैंतालीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसे नहीं नब्बे पे कर दे तो फिर कैसे जाएगा, ऊपर किया तो हवाओं से उड़ जाएगा। पैंतालीस डिग्री तक लास्ट झुकाव हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है। पशु परिचर के लिए स्पेशल कॉम्बो बुक है, मैं अभी भी कह रहा हूँ आग लगा रखी है मार्केट के अंदर ये बुक है। चार बुक का कॉम्बो है, नवरात्रा का अवसर चल रहा है, मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये के अंदर। छः सौ निन्यानवे रुपये में आपको राजस्थान जी के, राजस्थान इतिहास, राजस्थान कल्चर, भूगोल, साथ में पशु परिचर और पशु परिचर और राजस्थान ज्योग्राफी के साथ में जिला दर्शन, अलग से नहीं है, ज्योग्राफी के साथ यानी कि भूगोल के साथ में ही है।
कंप्लीटली ये चार बुक का सेट मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये में आपके घर तक आ जाएगा, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं, कोई डिलीवरी नहीं है। क्या खासियत है? हैंड रिटन है। किसने लिखे? मैंने लिखे। क्या लिख रखा है? एक भी नहीं छोड़ रखा है। तो बहुत ज़्यादा लिखा क्या? नहीं, लाइन टू लाइन लिख रखा है, कोई भी सवाल छोड़ने की जरूरत नहीं है। बस केवल और केवल सीधा पढ़ना है, पास होना है, नौकरी लेनी है। अब इसके ज़्यादा और हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं। बंद आवास प्रणाली बिल्कुल बंद होती है, शहरी क्षेत्रों में प्रचलित होती है। जहाँ पशुओं का बा, बांधा जाता है उसे स्टेचिन बोन कहते हैं। ये दो प्रकार की होती है बंद आवास प्रणाली, एक तो एकल पंक्ति और एक दो पंक्ति। अभी जो हमने एकल पंक्ति दो पंक्ति पढ़ी ना, ये विधि कम पशु है तो अपनी जाती है, जैसे आठ से दस पशु हो। ये विधि अधिक पशु है तो अपनी जाती है, जहाँ से सौ से अस्सी सौ पशु हो। तो ये देखो डबल पंक्ति में हो गई, इसके पीछे भी गाय, इधर भी गाय, इधर भी गाय है, इधर भी गाय है, बीच में से आराम से घास वगैरह डाल सकते हैं ना। तो एकल पंक्ति <coughs> सॉरी एकल पंक्ति और द्विपंक्ति, ये दो पंक्तियां होती हैं बंद आवास प्रणाली के अंदर, जहां पर गाय हो चाहे भैंस हो, इनको रखा जा सकता है। क्लियर। मुंह से मुंह वाली विधि, इधर भी देखो इसका मुंह इधर आ रहा है, इसका मुंह इधर आ रहा है, फायदा भी है तो नुकसान भी है। फायदा ये है कि इसकी गंदगी इधर जाएगी, इसका गोत मूत्र इधर चला जाएगा, तो बीच में सूखा रह जाएगा। पर यह है कि ये अगर बीमार रही ना तो इसको भी बीमार कर सकती है, ये बीमार है तो इसको बीमार कर सकती है, संक्रमित कर सकती है एक दूसरे को। लाभ और नुकसान दोनों है। लाभ क्या है? सूर्य की किरणें सीधी नाली पर, जिससे पेशाब सूख जाता है, मूत्र सूख जाता है, क्योंकि इधर पीछे रहेगा तो खुला रहेगा, उधर भी पीछे रहेगा तो खुला रहेगा। पशु दिखने में सुंदर लगते हैं, एकदम दूर से देखते हैं तो बड़े अच्छे लगते हैं। राशन में आसानी रहती है, बीच में डाल दो, ये भी खा लेगा ये भी खा लेगा, ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो चारों डालने में आसानी रहे। मूत्र है वो सूर्य की किरणें से आराम से सूख सकता है, दिखना में बढ़िया दिखे, फूटरो दिखे, पर नुकसान क्या है? श्वसन संबंधित बीमारियां होने का खतरा रहता है, एक दूसरा आपस में सांस जाया करे खतरा होता है। पशुओं की देख रेख करना आसान नहीं होता है, बीच में जाना है, इधर से इधर से निकालना करना बड़ा मुश्किल होता है। तो लाभ और हानि दोनों है इसके ना। ये देखो पूंछ से पूंछ विधि, इधर इसकी पूंछ है और इधर इसकी पूंछ है, ये आपस में पूंछ से पूंछ कनेक्ट वाली विधि है। सबसे उपयुक्त विधि है। इस विधि में पशु का चेहरा विपरीत दिशा में होता है, देख लो आप खुद ही विपरीत दिशा में है, ठीक है ना। लाभ क्या है? साफ सफाई करने में कम समय लगता है, श्वसन संबंधी बीमारियां नहीं होती हैं, बीच में आदमी आराम साफ सफाई कर सके, बीच में बर्तन रख सके, दूध निकाल सके, खुद घूम सके, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें। हानि कई है, चारा डालने में समय अधिक लगता है, क्योंकि पहले इनको चारा डालो फिर वापस इनको चारा डालो, और इसमें क्या था, बीच में चारा डालो दोनों खा लेगी। इसमें क्या था, इसको अलग चारा डालो, इसको अलग चारा डालो। तो बताओ भाई, आप में से किसी के पास में ऐसा डेयरी उद्योग बन रखा है क्या? किसी के आसपास में ऐसा बन रखा है क्या?
आपके घर में पशुओं को कैसे रखते हैं? हैं अपने तो चार घर में चार गाय भैंस रहे नहीं, पूरा गांव ने पतो चल जाए फलान जी तीन भैंसा है, हैं एक भैंस भी खेत में, एक भैंस भी खेत में, एक बाड़ा में, एक बट्ठे ने बा बे बे पूरा दिन करे। ऐसा सिस्टम नहीं। फिर बेटा चारा के लिए कोई ठाण वगैरह, कोई उनके बनाने के लिए घास डालने के लिए ऐसा नहीं क्या तो गाड़ी का टायर होता है वो लाकर रख देते, कोई जो ढोलक वगैरह होते हैं, कोई बड़े से जो कैन वगैरह होते हैं जो होते हैं ना वो कोटी वगैरह, वो टूट जाती है बीच में से कटिंग की, लाकर रख देते हैं, खाओ घास करो मौज, है ना। एडवांस चलो थोड़े टेक्नोलॉजी के साथ में। क्लास को एक बार शेयर कर दो और लाइक कर दो सभी। अब देखो मुर्गियों की आवास प्रणाली भी है, फ्री रेंज प्रणाली विस्तृत प्रणाली होती है, अर्ध सघन प्रणाली मुर्गियों में रखा जाता है, फोल्डिंग यूनिट प्रणाली भी होती है, सघन प्रणाली भी होती है, ड्रिप लीटर प्रणाली और पिंजरा प्रणाली। ये सब की सब प्रणालियां मुर्गियों के संबंधित में होती हैं। वरना मुर्गियों के लिए और अलग से मैंने जब मुर्गी पालन पढ़ाया था, इससे पहले वाला जो मुर्गी पालन पढ़ाया था ना उसमें देख लेना, अभी दो दिन पहले ही क्लास हुई थी पूरा मुर्गी पालन, उसमें भी मैंने आवास प्रणाली दी है। यहाँ पर आवास प्रणाली और अलग प्रकार से जो मैंने मैटर मिला है वो दिया है। मैं अभी भी कह रहा हूँ टाइम खूब पड़ा है। ये नोट्स है, ये नोट्स ही मात्र सारा बन सकता है। पाँच सौ निन्यानवे रुपये में राजस्थान जीके के कंप्लीट नोट्स हैं भाई। तुम ये नोट्स मात्र और मात्र पाँच से दस दिन में एक बुक है वो कंप्लीट पढ़ सकते हो, क्योंकि ये हैंड रिटन है, इसमें छोड़ना कुछ नहीं है, केवल पढ़ना है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट। सुबह मॉर्निंग में सवा दस बजे क्लास होती है, किस किस ने अटेंड की जल्दी से बताओ। मॉर्निंग वाली क्लास, मॉर्निंग वाली क्लास किस किस ने अटेंड की जल्दी से कमेंट करो। मॉर्निंग में सवा दस बजे ये क्लास होती है। ये नोट्स ले लो, रट लो, मैं अभी भी कह रहा हूँ ज़िंदगी बन जाएगी। और अगर किसी के पास पशु परिचर की नहीं है तो मात्र सौ रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे छः सौ निन्यानवे में, यानी कि छः सौ निन्यानवे में साथ में आपको पशु परिचर भी कॉम्बो कंप्लीट मिल जाएगा। क्लियर? कहाँ मिलेगा? लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। फिर भी समझ में नहीं आता है तो ये हमारे Whatsapp नंबर है, इस पर मैसेज कर देना, ठीक है। ओके। फ्री रेंज प्रणाली क्या होती है? इसे भूमि प्रदान प्रणाली, लैंड बेस्ड सिस्टम भी कहा जाता है। ये पोल्ट्री आवास की सबसे पुरानी प्रणाली है। जिन किसानों के पास ज़मीन की कोई कमी नहीं है उनके द्वारा इस प्रणाली को अपनाया जाता है। दूसरा, इस प्रणाली में मुर्गियों के लिए एक खुला क्षेत्र होता है, यहाँ जहाँ मुर्गियाँ बिना नियंत्रण घास के मैदान में घूमती रहती हैं। इसमें पक्षियों के भोजन का प्रमुख स्रोत चारा का होता है। देखो भाई, खुला में मुर्गियाँ छोड़ देनी, बस केवल सुरक्षा का तामझाम अच्छा रखना है कि कोई भी प्रकार का कुत्ता बिल्ली अंदर प्रवेश नहीं करे। इस प्रणाली में प्रति हेक्टेयर दो सौ पचास वयस्क पक्षियों को पाला जा सकता है। जैविक अंडा उत्पादन के लिए प्रणाली सबसे ज़्यादा अपनाई जाती है। मृदा की उर्वरता को बनाए रखने के लिए खेतों को देखो भाई इसका फायदा तो है पर नुकसान भी है। आराम से घूम सकती हैं, गंदगी होगी नहीं, पूरे खेत में घूमेगी, सब जगह खाद कर देगी। उसके अलावा हरा चारा है वो आराम से खाएगी, जिससे विटामिन ए की पूर्ति इसके अंदर पूरी हो जाती है। और इसके अलावा नुकसान ये है कि जब ये कहीं पे घास में अंडा दे के आ जाएगी तो हमें पता नहीं चलेगा अंडा कहाँ है, फिर जाके पीछे जाके अंडे ढूंढने पड़ेंगे कहीं पे अंडा तो नहीं दिया मुर्गी ने। अर्ध सघन प्रणाली, ये अर्ध सघन प्रणाली है। इस प्रणाली में एक मुर्गी घर हाउस के साथ मुर्गियों के विचरण के लिए थोड़ा खुला क्षेत्र रन भी होता है। पक्षी दिन में खुले क्षेत्र में रन में घूमते हैं तथा रात के समय मुर्गी घर में चले जाते हैं। यानी कि यहाँ मुर्गियाँ बना देते हैं, थोड़ा खुला रख देते हैं, दिन भर घूम लेती है, शाम को कमरे में चली जाती है। वो अर्ध सघन प्रणाली कहती है। दिन भर खुले मैदान में घूम लेती है, शाम को कमरे में चली जाती है। ओके, अब ये इसमें लगभग सात सौ पचास वयस्क पक्षियों को पाला जा सकता है मैक्सिमम, अगर तारबंदी कर रखी है तो, ठीक है ना, कोई विशेष है नहीं चीज़। फोल्डिंग यूनिट सिस्टम क्या होता है, इसमें संपूर्ण आवास को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित किया जा सकता है। फोल्डिंग होता है ना, खोला वापस बंद किया, यहाँ पर मुर्गियाँ भाई यहाँ पे खाने पानी की थोड़ी व्यवस्था सही नहीं है, दूसरे स्थान पर ले गए। फोल्डिंग होता है, क्या होता है, फोल्डिंग होता है, ठीक है ना। प्रति पक्षी फर्श पर जगह की आवश्यकता चार वर्ग फीट, एक वर्ग फीट हाउस के लिए और तीन वर्ग फीट रन के लिए होती है। तीन रे में घूम सके, एक रे में वो बैठ सके, चार बाई चार हो तो कम कम रहना चाहिए। पच्चीस मुर्गियों के लिए फोल्डिंग यूनिट आवास की माप बीस फीट लंबा, पाँच फीट चौड़ा और सौ वर्ग फीट होता है कुल। पच्चीस मुर्गियों के लिए फोल्डिंग सिस्टम ठीक रहता है, इससे ज़्यादा तो कोई बैठता नहीं है फिर, ठीक है ना, फिर तो वही खुला वाला सिस्टम रहेगा। इसके अलावा अपन बात करें, ये देखो सघन प्रणाली में क्या होता है, इस प्रणाली में पक्षियों को पूर्णतः घर तक सीमित कर दिया जाता है। इस व्यवस्था में पक्षी के घूमने के लिए खुला क्षेत्र नहीं होता है, बस घर में ही रखना है। ये बड़ी संख्या में आधुनिक पोल्ट्री उत्पादन के लिए सबसे सुविधाजनक और किफ़ायती एवं सबसे ज़्यादा काम में आने वाला है। इस प्रणाली को आमतौर पर अपनाया जाता है जहाँ जमीन सीमित एवं महंगी होती है। सघन प्रणाली में डीप लीटर सिस्टम एवं बैटरी सिस्टम मुख्यतः काम में ली जाती है। आपने देखा ना, ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बन रखे होते हैं, जिसे कहते हैं पोल्ट्री उद्योग चल रहा है, मुर्गी पालन चल रहा है यहाँ पर, जिसमें केवल मुर्गियाँ अंदर ही रहती है, अंदर पड़ी, अंदर ही सड़ती है, अंदर ही रहती हैं। उसका केवल और केवल उपयोग अंडा उत्पादन के लिए, मांस उत्पादन के लिए किया जाता है, जिसमें बहुत ज़्यादा मुर्गियाँ एक साथ रखी जा सकती है। ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बना देते हैं, फिर मुर्गियों को ठूंस ठूंस कर रखा जाता है इसके अंदर।
ये छः सौ निन्यानवे वाला कॉम्बो मैं आपको इतनी बार बता चुका हूँ। जिसके पास पशुपालन की बुक नहीं है वो छः सौ निन्यानवे वाला कॉम्बो ले, नहीं तो पाँच सौ निन्यानवे में राजस्थान नवरात्रा में ही ऑफर चलेगा, फिर ये बुक बंद हो जाएगी। मैं अभी भी कह रहा हूँ, नवरात्रा तक ही ये बुक मिलेगी, फिर बाद में नहीं मिलेगी। जो पाँच सौ निन्यानवे छः सौ निन्यानवे वाला कॉम्बो फिर नहीं मिलेगा भाई। हाँ, केक सिस्टम, बैटरी सिस्टम क्या होता है? ये एक पिंजरा होता है, इसके अंदर मुर्गियों को रखा जाता है। विशेष रूप से जो अंडा देने वाली मुर्गियाँ होती हैं उसको रखा जाता है। इस प्रणाली में मुर्गी को पिंजरे में सीमित रखा जाता है। भारत में पंचानवे परसेंट के लिए पिंजरा प्रणाली काम में ली जाती है। ये मुर्गियों के आवास की सबसे सघन प्रणाली है। कि को नहीं तो पिंजरो लावे या पिंजरा में पैक कर दी मुर्गी, कहीं नहीं जाना कहीं नहीं खाना, अंदर पानी दाना डाल दिया बस। मुर्गी खुद भूल जाती है कि मेरे पंख लगे हुए है या नहीं है, ठीक है ना। ये पिंजरे की सामान्य माप है, माप और या फर्श के वगैरह में बता रखा है। तो वो पिंजरा सिस्टम हो जाता, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कहीं बाहर आने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। पिंजरे का फर्श मजबूत हो, जस्ता चढ़ा हुआ तार से बना होता है। फर्श में पीछे से आगे की ओर ढलान दी जाती है ताकि मुर्गियों के अंडे देते ही अंडा लुढ़ककर पिंजरे से बाहर गटर में एकत्रित हो जाए। जो एक खड्डा होता है उस खड्डे के अंदर क्या हो जाए, एकत्रित हो जाए। सामान्यतः एक पिंजरे में एक लेयर को रखा जाता है ताकि अंडे निषेचित नहीं हो और अनिषेचित अंडे लोगों को उपलब्ध हो सके। अनिषेचित अंडों को निषेचित अंडे की तुलना में सामान्य तापमान पर लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। एक लेयर में यानी एक मुर्गी रखे और वो जे यहाँ थोड़ा डाल रखे मुर्गी अंडो देती है, अंडो लुढ़कन सीधो बाहर आ जाए और बाहर आते ही सीधो लोग और मुंडार में जावे। क्या हमारे यहाँ पर अंडा खाया जाता है? जो एक खाते हैं वो लोग कहाँ से खाएंगे? ये नहीं खाएंगे, मुर्गियों के अंडे खाएंगे। गाय तो अंडा देती नहीं है, भैंस अंडा देती नहीं है, ऊँट अंडा देता नहीं, देगा कौन? मुर्गी अंडा देगी ना भाई। तो भाई मुर्गियों के अंडे इसीलिए। डीप लेटर सिस्टम, इसे बोरियल एवं लेयर दोनों, जो आपके लेयर होती है अंडा देने वाली, बॉयलर होती है मांस उत्पादन वाली, दोनों के आवास के काम में लिया जा सकता है। लेकिन ये प्रणाली मुख्यतः बॉयलर जो मांस उत्पादन के आवास के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है, ठीक है ना, जो मांस उत्पादन के लिए। इस प्रणाली में दो सौ पचास पक्षियों को एक बाड़े में रखा जा सकता है। इस प्रणाली में फर्श का बिछाव, फर्श की ऊंची नीची दे रखी है, मुख्य रूप से जो मांस उत्पादन के लिए होती है ना उनके लिए भी ये काम में लिया जा सकता है, ठीक है ना, मांस उत्पादन के लिए। तो यहाँ पे होता है, इसमें दाना पानी डाल देते हैं, मुर्गी खाती रहती है और आराम से काम हो जाता है। लो भाई लास्ट पॉइंट देख लियो। जो भी इसके जो बिछावन को सूखा बनाए रखना प्रणाली की आवश्यकता होती है। बिछावन को सूखा बनाए रखने के लिए बिछावन को सप्ताह में कम से कम एक बार अवश्य पलट दें।
नॉर्मल सी बातें हैं। आवास प्रणाली का गाय का एक क्वेश्चन आ सकता है, मुर्गी से संबंधित आपके एक क्वेश्चन आ सकता है। तो क्लास छोटी थी पर अच्छी थी, जरूर देखना आपको इसका, क्योंकि हम छोड़ने वाले कुछ भी नहीं है। नोट्स के बारे में मैंने पहले बता दिया, जो अभी अभी लास्ट टाइम में जुड़े हैं वो विद्यार्थी देख ले। पाँच सौ निन्यानवे में राजस्थान जीके की तीनों कॉम्बो मिलेंगे आपको, साथ में जिला दर्शन आपको ज्योग्राफी के साथ में मिल जाएंगे, ज्योग्राफी के साथ में जिला दर्शन भी फ्री मिल जाएंगे, आपके घर तक पहुंचाया जाएगा। तीन से चार दिन में पूरे राजस्थान, पंजाब, हरियाणा तक पहुंचते हैं। डिलीवरी चार्ज कोई भी नहीं है, बिल्कुल फ्री है। नवरात्रा का अवसर है, माता जी का दिन है। जिसने ऑर्डर नहीं किया कॉम्बो ऑर्डर कर लेना। पशु परिचर तुम्हारी है, जीत फतेह करो इस विजय यात्रा के साथ। कैसी लगी आज की क्लास जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा, एक बार थंब कर दीजिएगा क्लास कैसी लगी, एक बार सभी थंब कर दीजिएगा जल्दी से क्लास कैसी लगी, सभी एक बार थंब कर दीजिएगा कि क्लास कैसी लगी। ओके चलो, तो आप लोग ज़रूर कल मिलते हैं सुबह दस बजे। संडे को आ रही है राजस्थान करंट अफेयर्स की क्लास और साथ में टेस्ट। ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर लेना। अभी ये जो पीडीएफ है आपको Telegram पे उपलब्ध हो जाएगी सारथी डॉट पर, ठीक है ना भाई। ओके बिल्कुल, जय बाबारी।